हलो डियर स्टुडेंट हाउ आई यू आई होप ओल उप यू आर गूड एन ओल उप यू आ डूइंग ग्रेट मैं विक्की कुमार बहादूर आप सबका स्वागत करता हूं आपके अपनी यूटिप चैनल राहूल कोमर्स एकेडमी में तो मेरे प्यारे दोस्तों अकाउंटेंसी का एडमिशन ओफे पाटनसिफ फार्म जो हम लोग चैप्टर पढ़ रहे हैं उसमें हम लोगों ने हीडेन गुडविल तक के कोस्टिंस को पढ़ लिया था और आज हीडेन गुडविल के आगे यानि कि बैसिकली जहां से री वेलुएशन अकाउंट स्टार् अब सवाल इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि रिवेलुएशन अकाउंट क्या है रिवेलुएशन अकाउंट किस तरीके से बनाया जाता है उसके कॉंसेप्ट क्या है फोर्मेट क्या है पूरा फोर्मेट और ताति साथ जर्नल एंट्री इतना इजी वे में बन जाओगे ठीक अब सबसे पहले हम लोग यह बात करते हैं कि सर्जी रिवेलुएशन अकाउंट है क्या तो देखो बच्छा लोग यह जो रिवेलुएशन अकाउंट होता है रिवेलुएशन अकाउंट का दूसरा नाम होता है प्रोफिट एन लोस एडजस्टमेंट एक इंपोर्टेंट नहीं बलकि जब कभी भी पार्टनरश्स पांका रिकॉंशन होता है साजदारींट का पुनर गठन होता है पीर चाहे चेँज प्रोफृट सेरिंग रियेशी हो और किसी पार्टनर का एड्मिशन हो कोई पार्टनर का रिटायर करे या dear करे इन तीनों ही इ इसी भी partnership farm को फिर से start किया जाता है, रिकंस्टिट्यूशन किया जाता है, उसका उस समय कुछ-कुछ assist और कुछ-कुछ liability का amount या तो increase हो जाता है या decrease, कुछ-कुछ assist जैसे land, building, furniture, stock, debtors, इस तरीके का कुछ-कुछ assist का amount या तो increase हो जाता है या decrease, उसी तरीके से कुछ-कुछ liabilities, जैसे कि मालोग creditor हो गया, bills, fable हो गया, other liabilities, तो कुछ-कुछ liabilities increase या decrease हो जाते हैं, तो assist और liability के increase या decrease होने से कभी-कभी partner को या तो profit होता है या तो loss होता है, तो partners लोग ये पता लगाना चाहता है कि जब farm को reconstitution कर रहे हैं, उस समय कौन-कौन assessed और कौन-कौन liability कितना रुपया से increase या decrease होने से कितना का profit या कितना का loss हो ये पता लगाने के लिए revaluation account बनाया जाता है, यानि end of the summer, revaluation account, profit और loss ही हमको पता लगा के बताता है, अब चुकी revaluation account बनाने से profit या loss का पता चलता है, इसलिए revaluation account nominal account का part है, यानि पुनर बुल्यांकन खाता एक नाम मातर खाता होता है, याद रखना दुनिया का ऐसा कोई भी account जो आपको profit या loss बताए, वो account nominal account होता है, तो revaluation account या जिसको हम लोग दूसरे नाम profit and loss adjustment account के नाम से जानते हैं, ये revaluation account होता है, ठीक है, तो हम लोग जान गए, revaluation account क्या है, उसका theory, उसका meaning जान गए, क्यों बनाया जाता है, ये भी जान गए, क्या होता है, ये भी जान गए, अब हम लोग जानते हैं कि revaluation account कैसे बनाया जाता है, ठीक है, चलो, तो format बताने से पहले आपको एक छोटा सा summary notes लिखवा दे रहे हैं, इन notes को आप जो है, मेरे लिए note down करके इसको रख लो, मेरे लिए इन notes को आप लो note down करके रख लो, क्या लिखे हैं, देखो, सबसे पहला notes में यहाँ पे क्या लिखे हैं हम, it is a nominal account, विल्कुल सही, ये एक nominal nominal account, nominal account का मतलब होता है, ना ममातर खाता या एक nominal account होता है, ठीक है sir, question number 2 पे बोल रहे हैं, ध्यान से सुनना, वही assessed और liability को दिखाया जाता है, जो increase या decrease होता, याद रखना, अगर मानलो question में एक farm में balance sheet दिया है, उस balance sheet के अंदर बहुत सारा assessed और बहुत सारा liabilities दिया है, ले पका के से चलेगा कि कौन सा assessed और कौन सा liability increase या decrease हुआ, तो ध्यान से समझना, balance sheet के अंदर assessed और liability का amount रहेगा, और question के नीचे adjustment में assessed और liability का amount देगा, balance sheet के अंदर जो amount होता है, वो book value कहलाता है, और नीचे adjustment पे जो amount दिया होता है, वो market value, तो आपको उन दोनों को compare करके पता च decrease हुआ या decrease, अब increase या decrease होने से किसको debit में दिखाएंगे, किसको credit में दिखाएंगे, इसको आगे हम लोग discuss करेंगे, ठीक है, और ये तिसरा चीज याद रखना है, debit कम होने पर profit होगा, आपको याद रखना, revaluation account बनाते समय, अगर debit कम होगा, यानि कि debit side घटेगा, तो profit अब चुकि हम लोग admission पढ़ रहे हैं, तो admission में ये आपका profit आए, चाहे loss आए, याद रखना, old partners के बीच, profit आए, चाहे क्या आए, loss आए, old partners के बीच, old ratio में इसको बाट देंगे, इसको कभी मत भूलना, admission में, जो भी profit and loss होगा, वो old partner को old ratio में बाटेंगे, जैसे, suppose कर लो क A और B एक farm को चलाता था, ये दोनों old partner था, अब एक नया partner C farm में admit हुआ, C new partner है, तो A और B का पहले का जो assist or liabilities है, वो लोग इसके लिए revaluation account बना रहा है, यानि ये जो revaluation account बनेगा, उसका जो भी profit and loss होगा, वो A और B को मिलेगा, C को नहीं मिलेगा, यही चीत समझा रहे हैं यही चीज़ जब retirement बनाते तो retirement में सब को देते, यानि जब retirement बनाते तो उसमें हम लोग old partner को देते, लेकिन ये तो retirement नहीं है, ये तो हम लोगों का admission है, तो admission में revaluation account में profit आए, चाहे loss आए, old partner को old ratio में देंगे, बस इतना याद रखना है, clear मेरी बाते, ठीक है, चलो हर format ना कभी हुआ है, ना होगा, इतना easy format है, इसका बस आपको थोड़ा सा समझना है, देखो समझाते हैं अभी, ध्यान से समझना, ठीक है, कुछ-कुछ चीज हम note down कर रहे हैं, अच्छा से अब समझना, हम लोग format बना रहे हैं, किसका भाई, revaluation account का format सीख रहे हैं, ठीक है, सर टी का design में दिख रहा है, हाँ सर बिल्कुल दिख रहा है सर, इस तरीके से जो है इसका format होता है, और बहुत TG format, पता है कौन सा format है इसका, कौन सा account बना रहे हैं सर जी हम लोग, revaluation account, हाँ, आपको मन करें, तो आप revaluation account को profit and loss adjustment account बोलो, कोई दिकत नहीं है, अब देखो बनता कैसे है, पापा का format में बनेगा, आप बोलोगे सर, पापा का format में कैसे, देखो, पापा का format बोले तो P4 particular, फिर उसके बाद A4 amount, ये debit side का हो गया, similar ऐसे ही यहाँ पे फिर लिखेंगे credit side के लिए, यहाँ पे particular, ठीक है, और यहाँ हम लोग लिखेंगे इसका amount, लो जी हो गय कौन सा format है, पापा का format, पी ए, पी ए, पापा, बताओ, इतना EGI की नहीं भाए, बिल्कुल EGI तो पापा का format में बनेगा, अब ध्यान से समझना कि ये जो है मेरा बनता किस तरीके का है, profit and loss, revaluation account किस तरीके से बनता है, पहली बात, अब आपको ये बोले, कि ये जो हम लोग हुने पढ़ा है न, elephant में nominal account का golden rule क्या होता है, बोलो, बोलो, हाँ, nominal account का golden rule, हाँ, debit all expenses and losses, credits all income and gain, किसी भी assessed और利ability के increase veya decrease होने से, आपको अगर expenses and losses होता है, क्या होता है भई, expenses and losses होता है, तो आप उसको debit में दिखाँगे, और assessed और liability के increase or decrease होने से, अगर आपको income and gain होता है, तो income and gain को आप credit में दिखाओगे बोलो मेरे साथ एक बार बोलो हम क्या बोले सर जी हम बोले कि कोई भी neste और कोई भी liability increased या decrease होने से अगर आपको expenses and losses हुआ तो आप उसको debit में दिखाओगे कोई भी assessed और कोई भी liabilities increase या decrease होने से अगर आपको income and gain हुआ तो उसको आप credit में, expenses होगा debit में, income and gain होगा credit में, clear है सर जी, हाँ, सर हमको पता के से चलेगा कि कौन सा एसेस्ट, increase or decrease होने से कब हमको profit या loss हुआ, अच्छा हम आपको एक normal सवाल पूछते हैं, आपके पास 5 बकरी था, कितना बकरी था भई, 5, आप बोलें कि सर बकरी तो नहीं है मेरे पास, मान लो आपके पास 5 बकरी था, तो बकरी थो भई हमारा एसेस्ट हुआ, लीब सटोक हुआ की नहीं, लीब सट हासर हुआ, सपोज कर लो आपका एक बकरी और बड़ गिया, 5 से हो गया, 6 बकरी, एक बकरी बढ़ गया एक बकरी अगर बढ़ गया तो इससे आपको profit होगा क्यूं क्यूंकि कल को जब आप बकरी को बेचोगे तो 5-6 बकरी का आपको पैसा मिलेगा यानि सिंपल बात है एक बड़ेगा तो उससे हमको फायदा होगा एसस्ट इंग्रीज होगा तो profit होगा उसी के जगा अगर एसस्ट घट गया तो उससे expenses and losses होगा कमाल है ना एसस्ट बढ़ेगा तो income and gain होगा एसस्ट घटेगा तो expenses and losses होगा लाइबिलिटी ठीक इसका उल्था चलता है liability अगर increase होगा तो मेरे लिए क्या होगा expenses and losses क्योंकि liability मतलब होता है करजा, liability बढ़ गिया यानि कि करजा बढ़ गिया liability बढ़ा तो expenses and losses होगा liability घटा तो income and gain होगा, इतना याद रखना है, ठीक है सर जी हाँ सर समझ में आ गिया, आप जो बोल दो हम लोग को समझ में आ गिया, अब हम लोग इसका जो है, वो question and answer करते हैं sorry, format करते हैं, question and answer कहां से, भई, अब ध्यान से समझना revaluation account बनाने के लिए simple बात है, हम अब ही बताएं, कि assessed जब increase होगा, तो उससे हमको profit होगा, assessed increase होगा, तो income and gain होगा और income and gain को credit में दिखाते हैं, यानी buy side buy side हम लोग दिखाएंगे buy, increase in buy रुकिये थोड़ा system नहीं चल रहा है, ठीक से पता नहीं क्या हो रहा है, laptop जितना बार बनाते हैं उतना और ज़्यादा खराब होता है buy increase in assessed, कोई भी assessed अगर increase होगा तो उसको हम लोग दिखाएंगे credit side क्योंकि increase होने से income and gain है credit side, अब इसका उल्टा assessed increase होगा तो credit में और अगर assessed घट गया, decrease होगा तो loss होगा debit में तो debit two side होता है, तो दिखाएंगे हम लोग इधर two, decrease in assessed, बोलो जी क्या हम आपको रटा मरवा रहे हैं क्या आपको रटा मारना पड़ रहा है बिल्कुल नहीं सर जी assessed increase होगा तो credit में assessed decrease होगा तो debit में clear है, हाँ सर, clear है अब liability ठीक उसका उल्टा liability increase होगा तो expenses and losses है liability increase होगा तो expenses and losses है debit में तो उसको हम लोग debit में दिखाएंगे to to increase in to increase in liabilities थोड़ा spelling पूरा नहीं हो पाया manage कर लेना increase in liability होगा तो debit में क्योंकि liability बल रहा है तो खर्चा है और liability अगर decrease हुआ तो credit में by decrease by decrease in liabilities ठीक है भाई कोई भी liability increase होगा तो debit में कोई भी liability decrease होगा तो credit में एक बार repeat कर लो assessed increase होगा credit में assessed decrease होगा debit में liability increase होगा debit में liability decrease होगा credit में concept बता दिये liability increase होगा income and gain है credit में liability decrease होगा sorry assessed increase होगा income and gain है credit में SS decrease होगा expenses and losses debit में liability increase होगा expenses and losses है debit में liability decrease होगा income and gain है credit में ठीक इसके अलावे कभी-कभी unrecorded SS होता है ऐसा SS जो मेरे पास था लेकिन हमको उसके बारे में पता नहीं था इसलिए balance sheet में वो चीज लिखा हुआ नहीं है तो अगर unrecorded SS होगा तो मेरे लिए फायदा है तो credit में हम लोग mention करेंगे इसको by unrecorded SS को by unrecorded SS अगर कोई unrecorded SS होगा तो उसको credit में ठीक है सर उसी तरीके से कोई-कोई unrecord liability होगा ऐसा करजा जो हमको पता नहीं था लेकिन अभी पता चल रहा है कि वो करजा हमको देना होगा वो liability हमको देना होगा तो unrecorded liability होगा तो debit में to unrecorded liabilities unrecorded liabilities होगा तो उसको हम लोग किदर दिखाएंगे भाई debit में ठीक है सर जी चलो और क्या क्या जाएगा सर एक और चीज जाता है last provision for bad debts तर यह होता क्या है provision for bad debts का मतलब होता है हम लोग business चला रहे हैं हम लोग किसी को उधार में सामान बेचे हैं यानि जिसको हम लोग उधार में सामान बेचे हैं वो हम लोगों का dators होता है तो उधार में हम यह जिन dators को पैसा दिये हैं हमको पता है कि यह सारा dators अपना पैसा हमको वापस रिटर नहीं करेगा इन dators कि हाँ मेरा पैसा डूबेगा ही डूबेगा तो हम पहले ही मानके चलते हैं कि चलो भाई मेरा इतना इतना पैसा जो आए वो डूबेगा डूबेगा तो expenses and losses है इसलिए dator में जो है वो provision काटा जाता है और और यह expenses and losses है इसलिए हम लोग इसको debit में दिखाएंगे two provision for bad debts के नाम से two provision for bad debts और याद रखना यह bad debts हमेशा किस पर कटता है डेटर्स पर कटता है ठीक है हाँ सर जी कभी कभी क्या होता है यह जो पैसा हम लोग provision काट रहें कभी कभी यह पैसा बढ़ जाता है और ज्यादा काटना पड़ेगा माल लो 5% काट रहे थे और आप काटना है 6% तो खर्चा और बढ़ गया लोस और हुआ तो अगर provision for bad debts increase होगा तो उसको आम लोग debit में दिखाते हैं to increase in provision for bad debts के नाम से ठीक है तो यह फायदा है तो credit में हम लोग लिखेंगे उसको by decrease in provision for bad debts अगर कभी provision for bad debts घटा तो उसको लिखेंगे हम लोग credit में ठीक है हाँ इतना कर लेने के बाद बस और कुछ नहीं जाएगा हो गया जी इतना ही चीज आपको दिखाना है ठीक है हाँ सर ठीक है अब क्या करेंगे अब हम लोग इसको बाइलेंस करेंगे थोड़ा सा और नीचे आ जाते हैं थोड़ा सा हम लोग इसको क्या करेंगे भाई यहां से इस तरह से इसको close करेंगे और हम लोग इसका दोनों साइड क्या करेंगे बाइलेंस करेंगे ठीक है इस तो यह चल रहा है में क्रेडिट कम है डेबिट कम होगिया अगर तो Administration णकान अगर अगर देबिट गटा तो यह मेरे लिए प्रौफिट आएगा ठीक है और यह यह फ्रौफिट क्या यह profit हमको मिलेगा? नहीं सर हम तो biznes अलाई नहीं रहें, आपको मिलेगा? नहीं, तो क्या हमारे चाचा जी को मिलेगा? नहीं, तो किसको मिलेगा? सर उसे मिलेगा जो farm का old partner है, मान लो हम मान लेते हैं कि old partner A और B है, तो ये जो profit आया, ये profit को A और B के बीच बाटेंगे, ठीक है, हाँ सर, ठीक है सर, तो बाट देंगे profit को A और B के बीच, अगर old partner होगा X और Y तो X और Y को, अगर होगा X A और P, जो होगा old partner उसको बाट देंगे, ठीक है, ये profit बाट देंगे, अच्छा, किस ratio में बाटेंगे profit क तो सर जी इस प्रॉफिट को हम लोग old partners के बीज बाटेंगे किस रेशियो में बाटेंगे सर जी old रेशियो में बाटेंगे इतना याद रखना ठीक है सर अगर मान लो कभी ऐसा होगिए सर कि debit violence जदा हो गया और credit कम हुआ debit ज़ादा हुआ credit कम debit ज़ादा हुआ मतलब खर्चा ज़ादा हो गया खर्चा ज़ादा हो गया और income income है अगर credit कम आता है तो वह हम लोगों का loss होगा तो उसको लिखेंगे by loss on revaluation account और इसको transfer कर देंगे old partners capital account में same capital या current account में same a और b को जो है हम लोग क्या करेंगे इसको बाट देंगे किसके बीच old partners के बीच किस ratio में old ratio में clear है यानि आपको इतना याद रखना है कि अगर आप revaluation account बनाए और revaluation account बनाते समय अगर आपका credit balance आया credit balance मतलब credit ज्यादा है तो वह profit आपको बताएगा और अगर मानलो revaluation account बनाते समय अगर आपका debit balance आया तो debit balance आपका loss बताएगा credit balance मतलब credit ज्यादा debit balance यानि debit ज्यादा clear बस यही revaluation account का format होता है कोई दिकत नहीं है सर जी एक बार और repeat कर लो मेरे साथ revaluation account एक nominal account का पाठ है जितने भी expenses and losses होंगे debit में दिखाएंगे जो income and gain होगा उसको credit में assessed increase होगा income and gain होगा assess decrease होगा expenses and losses होगा liability increase होगा expenses and losses liability decrease income and gain अब आते हैं format के उपर पापा के format में चलता है PAPA debit credit के format में अगर assessed increase हुआ तो उसको revaluation account के credit में assess decrease हुआ debit में liability increase हुआ debit में liability decrease हुआ credit में कोई unrecord assessed है credit में unrecord liability है debit में provision for bad debts जब भी कटेगा data पे काटेंगे और provision for bad debts हमेंशा debit पे लिखेंगे clear increase in provision for bad debts debit में decrease in provision for bad debts credit में अगर balance करने के बाद अगर debit घटा तो profit on revaluation account credit हटा तो loss on revaluation चुकि यह admission है तो profit आए चाहे loss आए old old partner के बीच old ratio में बाटेंगे इतना चीज है clear है कोई दिकत नहीं हाँ sir कोई दिकत नहीं अब हम लोग इसका जर्नल पोस्टिंग करते क्योंकि कोस्टिन में कभी कभी आपको या तो of journal entry ठीक है चलो हाँ sir चलो करते हैं तो concept के लिए एक बार format को और थोड़ा सा repeat करना जरूरी है तो यहां पर फिर से format को एक बार repeat कर लेते हैं sir ji revaluation account अगर spelling गलती होगा तो आपको एड़ेस्ट कर लेना है थोड़ा सा ठीक है sir ji कर लेंगे एड़ेस्ट कोई दिकत नहीं है इधर है मेरा यह debit balance और इधर यह मेरा है credit balance अब ध्यान से समझना जर्नल एंट्री बनाते समय आपको इधर उधर कूद की जर्नल नहीं बनाना है आप या तो पहले टोटल डेबिट वाला जर्नल को पूट कर देना या तो फिर क्रेडिट वाला अच्छा debit में क्या क्या आया था भई तो डेबिट में आया था टू डिक्रीज तो डिक्रीज इन एसेस्ट आया था इसके बाद क्या आया था भई तो इनक्रीज इन लाइबिलिटी आया था और तो अन्रिकोर्ड लाइबिलिटी आया था अन्रिकोर्ड लाइबिलिटी आया था और तो प्रोविजन फोर बैड डेप्स आया था प्रोविजन फोर बैड विजन फोर बैट डैप्स आया था गैजिय में यहां पर हम लोगों का बिल्कूल आया था अब देखो जब इसका जर्नल पोस्टिंग करेंगे तो जर्नल कोशिक फोगा किस तरीके से इस चीज को समझा है अच्छा क्रेडिट में क्या आया था जैस्ट इसका पोजीट बाए decrease in assessed आया था by एक मिनिट गलत बोल दिये ना एक मिनिट रुको थोड़ा सा हाँ थोड़ा सा यहां क्या क्या आया था by increase in assessed आया था increase in assessed और by decrease in liability decrease in liability और by unrecorded assessed इसके बाद by decrease in provision for bad debts इसके बाद last में इधर घट के आया था loss ठीक है और यह old partner को जो है वो दिये थे यही चीज काम किये थे इसके बाद इसको हम लोग यहां से क्या किये थे close अब समझो किस तरह से इसका जो है वो फोर्मेट बनेगा अच्छा से समझना अच्छा से जो सिखा रहे हैं देखो यह debit credit अलग अलग तोड़ दो ठीक है यह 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 जो है इधर debit बाइलेंस बता रहा है left side debit बाइलेंस है इधर यह debit बाइलेंस है औ ठीक और debit के अंदर यह जो भी चीज है to decrease in SS2 increase in liability यह सब चीज यह सब चीज मेरा कौन बाइलेंस में भागेगा credit क्यों क्यूंकि जर्नल में दो ही साइट तो होता एक debit credit अगर उपर वाला debit है तो नीचे वाला यह जो भी चीज है यह नीचे वाला आप जो भी चीज यह यह सब चीज मेरा जाएगा credit में और उस साइट देखो उधर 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 जो है उधर क्या हो रहा है वह यह इंदर है मेरा credit में यह इसका मतलब है यह जो भी चीज होगा यह सारा चीज किदर भागेगा debit में अगर एक बाइलेंस debit है तो उसके नीचे वाला सब उधर वाला क्रेडित है तो निचे वाला सब डेबिट हाँ सर ठीक लेकिन सब जर्नल पर क्या एफेक्ट पड़ेगा सिंपल बात है जब हम इन सब का जर्नल बनाएंगे इन सब का मतलब इनक्रीज इन लायबिलिटी अन्रिकोर्ड लायबिलिटी प्रोविजन पॉर बैड डेप्स कैसे बनाएंगे जर्नल में पहले डेबिट आता है फिर क्रेडिट तो जब इन सब का जर्नल बनाएंगे एक साथ तो कैसे बनेगा पहले यह जो रिवेलुएशन अकाउंट है उसक टू प्रोविजन फॉर बैड डेप्स तू इंक्रीज इन प्रोविजन फॉर बैड डेप्स यानि उपर वाला डेबिट में और यह सब को टू-टू करके क्रेडिट में अब आगर इसको अलग-अलग जर्नल समझना है अगर आपको बोले डिक्रीज इन एसेस जर्नल इंट बłem फॉर बैंट्स का एंट्री बताईए रिवेलुएशन एकाउंट डैवीतो प्रोवाईजन पोवाला ये तो रीवेलुएशन इसके अंदर जो भी है, by increase in assessed, by decrease in liability, by unrecorded assessed और by decrease in provision for bad debts, यह सब चीज मेरा जाएगा debit में, clear? तो अगर आपको बोले कि increase in assessed का journal entry बनाईए, तो journal में पहले debit जाएगा, तो यह जो increase in assessed है, यह जाएगा मेरा debit में, और revaluation account जाएगा मेरा credit में, तो journal बनेगा increase in assessed का, increase in assessed account debit to revaluation account, फि decrease in liability, तो journal होगा decrease in liability account debit to revaluation account, आपको बोलेगा unrecorded assessed, तो unrecorded assessed account debit to revaluation account, आपको बोलेगा decrease in provision for bad debts, तो decrease in provision for bad debts account debit to revaluation account, clear है, इधर का journal बनाना है, पहले debit का बनाना, credit का बनाना है, credit का बनाना, दोनों journal के बाद, last में profit या loss का entry बनेगा, अब अगर मानलों यह profit का entry हम लोग बनाए बिराएनो किसको मिला है पाटनर को ओल्डर पाटनर को समय करना खचान परकाउनार concert में गुकृत देविट में तो फीट से सुन तो टोवीट ही जबनेर है औरीक रिचाहिद separate और अगर इधर लोस होगा इधर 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 अगर लोस हुआ है तो लोस का जर्नल उल्टा होगा लोस होगा तो यह पार्टनर्स को करेंगे डेबिट में तो जर्नल होगा ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट जितना भी ओल्ड पार्टनर होगा उसको कबी-कबी डायरेकत्स हिरफ रिवैजलुएशन अकाउंट भी लिख सकते हो आया समझ में इतना जर्णल बनता है पहले तो आप मतलब benefits का एंटरी बना लो उसके बाद credit का य्या तो credit का एंटरी बनाऊ उसके बाद debit का profit या लोस का एंट्री आप लास्ट में बनाओगे आया समझ में मेरी बात समझ में आ गई ठीक है और अब जाते जाते एक चीज और बता दे रहें आप लोगों को कि कैसे आप पता लगाओगे कि भाई एसेस्ट और लाइबिलिटी जो है वो इंक्रीज हुआ या डिक्रीज हुआ तो उसके लिए आप क्या करोगे सपोज करलो हम आपको बस समझा दे रहें अभी लास्ट है और बस चुट्टी कर रहें सपोज करलो यह एक बाइलन सीट आपको डिवे नह सपोच कर लो उसके बाद creditors है यहाँ सपोच क्रेडिटर सै सपोच आपका 10,000 इसके बाद bills payable है आपका सपोच कर लो 6,000 ठीक इसके बाद इसको balance close कर दिया स्टेम यहां इन लोगों के पास केस है सपोज केस है कुछ अमाउंट का केस है सपोज कर लो इसके बाद इन लोगों के पास जो है वो बिल्डिंग पड़ा है सपोज हम बस समझा रहे हैं बिल्डिंग सपोच कर लो साथ हजार का है ठीक है इसके बाद सपोच कर लो इन लोगों के पास फरनीचर है परनीचर सपोच कर लो कि आपका पंदरा हजार का है ठीक है इसके बाद सपोच कर लो इन लोगों के पास डेटर्स पड़ा हुआ है डेटर्स है सपोच कर लो छे हज चीज दिया है यह ललmore का मतला पुस्तक की मुल नीक में इतना इतना इसका वैल्यू है यहां कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ-कुछ लिखा हुआ रहेगा कुन आया कि लेकर आया मना से कुछ मेंसन है bis तरजी एडजेस्टमेंट लिखा हुआ रहेगा अच्छा कपोच कर लो एडजेस्टमेंट पे ऐसा लिख दिया कि क्रेडिटर जो है सपोच बोला क्रेडिटर री वैल्यूड एट रुपीस एट थाउजन बोला गया है कि जो क्रेडिटर से वह 8000 रुपया हो गया फिर बोला है कि बिल्डिंग का जो वैल्यू है वह बिल्डिंग बोल रहा है कि एक लाक का बिल्डिंग जो है वह हो गया ठीक है इस तरह किसे कुछ-कुछ एडजेस्टमेंट दिया अब आपको देख के पता लगाना है कि भाई वह इंक्रीज हुआ या डिक्रीज तो सबसे पहले ला 1000 था और अब हो गिया 8000 तो बोलो बड़ा या घटा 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 कितना से घटा याद रखना आपको से माउंट से मतलब है कितना से घटा तो यह दस अजार था अभी 8000 हो गिया कितना से घटा दो हजार से घटा कितना से घटा दो हजार अब बताओ liability decrease हो रहा है तो revaluation account के credit में दिखाएंगे तो इस दो हजार को revaluation account के credit में दिखाएंगे by creditor के नाम से ठीक similar इसी तरीके से अब देखो यह हम लोगों का है bills payable तो bills payable देखो कितना हो गया देखो बिल्स पेबल कितना था शे हजार का bills payable 10 अजार हो गया बढ़ा या घटा पहले शे हजार था अब दस हजार हो गया तो बढ़ गया कितना से बढ़ा 4000 से बढ़ा आपको इस 4000 से मतलब है 4000 से बढ़ा ठीक अच्छा liability बढ़ रहा है चार हजार से लाइबिलिटी बढ़ रहा है तो 4000 को रिवेलिवेशन एकाउंट के डेबिट में दिखाएंगे तो बिल्स पेबल के नाम से क्लियर हां से क्लियर अब बिल्डिंग बिल्डिंग कितना हो गया भाई एक लाक अच्छा मार्केट वैल्यू हो गया एक लाक बुग वैल्यू कितना है उसका पहले कितना था बिल्डिंग 60,000 अब बताओ 60,000 का building एक लाख हो गया 60,000 का building एक लाख हो गया बड़ा या घटा? बड़ा कितना से बड़ा? 40,000 से बड़ा अब अगर building बड़ा यानि assist बड़ा तो revaluation account के credit में by building के नाम से दिखाएंगे 40,000 रुपिया जितना से बार बार बोल रहे हैं उसको दिखाएंगे ठीक है इन सब को दिखाएं फिर बाइलेंस करेंगे profit या loss आएगा अच्छा इसके profit आएगा debit हटेगा तो profit आएगा credit हटेगा तो loss आएगा profit आए चाहे loss आए old partners के बिच old ratio में बार देंगे clear हाँ लेकिन फिर क्या होगा बाकी का क्या जैसे ये case था इसके बाद ये furniture था ये data था इसको दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे रिवेलुएशन में नहीं दिखाएंगे समझ में आ गिया बस इतना ही चीज आपको समझना है I hope जो भी चीज आपको समझाए Revaluation Account का पूरा concept उसका पूरा format जर्नल का पूरा concept उसका format और ये posting किस तरह से होता ही है सब चीज समझ में आ गिया इसके next वीडियो में हम लोग पूरा एक complete question लिकर के आएंगे जिसमें Revaluation को पूरे completely तरीके से जो है हम लोग पढ़ेंगे questions को ठीक है चलो वीडियो पसंद आई है तो like करो, share करो, comment करो अगर आप लोगों को कोई भी दिक्कर दौत परिसानी है तो comment कोरो या जो हम लोगों का telegram channel है वहाँ join हो जाओ, वहाँ भी आप मुझसे सवाल पूछ सकते है telegram channel का link नीचे description में आप लोगों को दे देंगे ठीक है चलो, bye, take care